साथियों, जानकारों का कहना है कि करोना की ये नई लहर पिछले बार के मुकाबले जादा गंभीर है इसके कारण संक्रम्र की संख्या काफी तेजी से बढ़ रही है इसलिए हमें जादा सावधानिया बरतने की आवशक्ता है पिछले कुछ दिनों से दिल्ली पुलीस की हमारे कुछ साथी करोना पॉजटिव पाए गये हैं ये संख्या बढ़ती जा रही है जो की चिंता का विश्य है पुलीस कर्मियों का करोना से उत्पन स्थिति से निपटने में एहम योगदान रहा है दिल्ली पुलीस कर्मी इन परसितियों में भी अपने को घर में सिमित नहीं रख सकते हमें इस करोना वाइरस की लडाई में अपने कर्तब्यों का निर्वाहन करते हुए करोना वाइरस से अपना बचाओ भी करना होगा एक दूसरे के साथ काम करते हुए जनता के बीच जाते हुए, वेरिफिकेशन करते हुए, चलान काटते समय, पिकेट पे ड्यूटी देते समय अस्पिताल में आते जाते वकत करोना से संक्रमित होने की काफी संभावना बनी रहती है परहंतु एहतियात बरते से इस संभावना को कम किया जा सकता है आप अपने चेहरे पर N95 मास्क या 3-ply सर्जिकल मास्क लगा कर रखें पतले कपड़े से बना हुआ मास्क आपके लिए शायद पर्याप्त ना हो कम से कम दो परतों वाले मास्क को अवस्य पहने हमें एक दूसरे से उचित दूरी बना कर ही काम करना चाहिए अनिता यह हानिकारत सिध होगा अपने कारिस्तल पर सोशल डिस्टिंसिंग का ध्यान रखें वो अपने कारिस्तल या वहन आदी को सेनिटाइज करें और अपने हातों को साबुन से बार बार दोते रहें इमिर्टी बढ़ाने वाली चीजों जैसे अरुवेदिक काढ़ा, विटमिन सी, जिंक टैबलिट आदी का नियमित सेवन डॉक्टर की सला लेकर करते रहें स्वस्त रहने के लिए योग और वैयाम भी नियमित रूप से करें यह ध्यान रखें कि वैक्सीन लगाने के बाद भी आप कोई लापरवाही न करें भीर भाड़ वाली जगों समाजिक कार्यकरमों से बचें यहां तक कि अपनी डूटी के दोरान भी समाजिक दूरी बना कर रखें हमें अपनी सुरक्षा के साथ साथ अपने परिवार की सुरक्षा का भी ध्यान परस पर रखना चाहिए आप सुरक्षित रह कर ही दूसरों की रख्षा कर सकते हैं आपको यह बात ध्यान में रख लेनी चाहिए कि आपके सामने वाला संभावता करोना से संक्रमित हो सकता है किसी भी यूनिट का कर्मी अगर करोना पॉस्टिव होता है तो इसके लिए हमने यूनिट के सीनियर ओफसर के साथ-साथ पुलिस मुख्याले के ओफसरों की भी सेवाय निरधारित की हैं ताकि अच्छा इलाज हो सके और हस्पताल में बेड मिलने में परशानी ना हो। पूरा दिल्ली पुलीस विभाग आपके साथ खड़ा है। इसके लिए 7 व बाइस मई 2020 को स्टैंडर्ड ओपरेटिंग प्रसीजर्स जारी किये गए थे। करोना को दिल्ली पुलीस परिवार में फैलने से रोकने वो उसके बचाओ के लिए सरकुलर नंबर साथ प्रटा 2020 में दिये गए दिशा निर्देशों का पालन करते हुए अपने को और अपनी परिवार के सर्दर्शों को सुरक्षित रखे। मैं यह भी अनरोत करना चाहता हूँ कि इन निर्देशों के अलावा भी जो भी आप उचे समझते हैं एक जिम्मेदार अफसर होने के नाते वो कदम आप अबस उठाएं जिससे इस महमारी से सभी का बचाओ हो सके। हमारा दिल की पुलीस के सुरूप में बढ़ोतरी हो सके। मैं आपको आपकी मेहनत के लिए बढ़ाई देता हूँ और आपकी वो आपके परिवार की अच्छी सहत की कामना करता हूँ। जैह हूँ।